नवश्कार ताली मार्थिमित्रों 22 द्वारा प्रसारित वर्चुल क्लासरूम ट्रेनिंग प्रोग्राम मा आप सोवनू हार्दिक स्वागत्च्या आधना सेशन मा आपने गेस कटिंग विशे अप्यास करीशू गेस कटिंग ए कटिंग करवा माटे नी एक सामन्य पद्धती छे आपने रोजीनदा जीवन मा अथवा रोजबरोजना कारिया मा अने फिटर शोप मा पन आपने कटिंग माटे हेक्सो फ्रेम नो उप्योग करता होई छे एक्सो फ्रेम मा ब्लेड लगाडी अने ब्लेड नी वड़े आपने कोई पन मट्रियल नो कटिंग करता होई छे परन्तु घणिवार एवी जहरू पड़े के जहारे आग कटिंग एच्छे ए आपनने मलती ना होई अथवा कोई एवी मेटल होई के जहने कापवी एक घणू समय मांगीले एवु काम होई तो आवी जगियाए आपने गेस कटिंग नो उप्योग करिये छे गेस कटिंग विशे थोड़ू समझिये तो एनो सोप्रथम आपने गेस कटिंग नो परीचे मेल होई या गेस कटिंग ए एक ओक्सी एसी टिलीन कटिंग पन वखाई छे अने एक रासायनिक प्रक्रिया छे ओक्सी एसिटिलिंग कटिंग टोर्च वड़े एक नानी गेप तथा गेप नी आजु बाजु नी जे धातू छे तेने जड़पी ओक्सिडेशन करिया द्वारा गर्मीथी पिगाली ने कटिंग करवा मा आवे छे गेस कटिंग ए माल्च टिल ना कटिंग माटे वप्रातू होई छे अने आप प्रक्रिया नोन-ferrous तथा मिश्र धातू माटे उप योग मा लेवाती न थी आउँ शा माटे थाई छे ते गेस कटिंग ना सिध्धान्त द्वारे आपने सम्झी शक्किये छे गेस कटिंग नो कार्य सिद्धांत एउ कहेशे के जारे आपने फेरस मेटल ने तेनी रेड होट कंडिशन एकले के राल घुम अवस्था सुधी गरम करवामा आवे अने त्यार पछी तेने ओक्सिजन नी सामे खुली करवामा आवे त्यारे गरम धातू अने ओक्सिजन ए बन्ने नी वच्चे खुबज गरमी पैदा थाई छे आ प्रक्रियामा खरे खर बे ओप्रेशन धाई छे पेलू ओप्रेशन के जेमा जे धातूने कापवी होए ते धातू उपर जुहत दोरवाई छे अने जेना द्वारा धातूने तेना इग्निशन पॉइंट सुधी एटले के ज्वलन बिन्दू सुधी गरम करवामा आवे छे ज्यारे बीजाव ओप्रेशन धरम यान गरम धातू उपर उच्या दबाने शुद्ध ओक्सिजन नो फ्रभा मारवामा आवे छे मित्रो उप्रोग्त बन्य उप्रशन धरम्यान आयन छे ए खुला करेला ओक्सिजन साथे सन्यों जाई छे अने आयन ओक्साइड बनावे छे जेनू गलन बिन्दू एटले के जे तापमाने धातू छे ए प्रवाही सोरूप मा आवी जै एन गलन बिन्दू केवाई छे तो आवा आयन ओक्साइड नू गलन बिन्दू ए आयन करता घणू जोचू होई छे आथी आ आयन ओक्साइड ए तुरंत पिगली जाई छे अने तेनी पाचल पाचल दबान पुर्वक ओक्सिजन नो मारो करवा मा आवे छे जेने लिदे आपपिगली धातू छे ए दूर थाई छे आपपिगली धातू दूर थाता तेनी साथे जे कट बंती जाई छे तेने लिदे एक गेप परतो जाई छे आने जेना थी कट छे ए सर जायी छे फवर मित्रों आपणे गेस कतिंग पद्दती वीशे थोड़ू वधार समझी है ए पहला आपणे गेस कतिंग मा वप्राता उपकरणों वप्राई शे तेमाँ 11 प्रत्म आप जे बाजूनी इमेज मा जोई शको जो ते ओक्सीजन गेस सिल अक्सीजन गेस सिलिन्डर ए ऑक्सीजन भर्वा माटे उप्योगी छे चेनी अंदर ओक्सीजन नो सप्लाई रहेलो होई चे तमें जोई सको जो तेम ओक्सीजन सिलिन्डर ए एसीटीलीन सिलिन्दर करता कदमा मोटो छे ओक्सिजन सिलिंडर मोटु होवा नू एक कारण एपन छे के ओक्सि एसिटिलिंग कटिंग दर्म यान ओक्सिजन नो उप्योग ए न्यूटरल फ्लेम सेट करवा तथा ओक्सिडेशन माटे पन थतो होई ओक्सिजन नी वदार जरू पड़े जे तेनी साथेत जे बीजो सिलिंडर देखाड़ेल छे ते एसिटिलिंग गेस सिलिंडर छे जेना द्वारा एसिटिलिंग गेस नो सप्लाई करवां माँ आवे छे त्यार पछी बीजु कोई उपकरण जोई है तो ए गेस सिलिंडर उपर लगारवां माँ आवता गेस रेग्यू देखाढवा माटे बन्ये ना उपर रंग नो अळग अलग उपयोग करेल चे, ओक्सिजन माटे ब्लू रंग नो उपयोग थाये जी जियारे, एसि टिलिन मा शामन ये लिते, मरुन रंग नो उपयोग थाये चे, आ बन्य गेस रेगुलेटर नो काम एक गेस सिलिंडर माथी आव ताग गेस ने होस पाइप साथे जोड़ी और योग्या दबान उत्पन्न करवानू छे त्यार पशीनों उपकरन जोई है तो आप जे उपपर नी आकृती मा जोई शको जो एक कटिंग ब्लो पाइप छे जेनी आजू-बाजू थोड़ी नोजल आ पेली छे आप आजू टोर्चना हेड ने आ नोजल साथे जोड़वामा आवे छे त्यार पशी तेनी साथे जे वीजू उपकरन देखाड़ल छे ए ए हाइप प्रेशर ओक्सिजन रेगूलेटर छे मित्रो आ हाइप प्रेशर ओक्सिजन रेगूलेटर एक खरेकर उचा दबान थी धेकवामा एक अगत्य नूप करण एटले के oxygen अने acetylene gas माटे rubber hose pipe connection मित्रो आ connection जेतमें जोई शको जो तेम blue color नूजे देखाई छे ए oxygen माटे छे अन्दर जे देखाई छे लाल कलर नी pipe ए लाल कलर नी pipe खरेकर acetylene माटे छे hose pipe नूँ खरेकर काम ए शिलिंडर ना regulator थी लाई अने cutting blow pipe सुधी oxygen अजने acetylene नूँ भहन करवा माटे होई छे आ होस पाइप ने कारणेज आपने cylinder कोई स्थीर जगिया राखी शक्किये छे अने cutting torch ने लांबी करी अने जिहां आपने gas cutting करवान हुए त्या सुधी लंबावी शक्किये छे त्यार पछी नूँ उपकरण जोई है तो ए छे spark lighter आकुरूति मा जियम तमने देखाए छे ए एक spark lighter छे मित्रों गणीवार रोजीन दा काम मा आपने spark lighter नो उप्योग नथी करता अने गणीवार लोको बीजा प्रकान ना लाइटर नो उप्योग करता होई छे खरेखर गेस कटिंग माटे spark lighter नो उप्योग जीता होई छे कियमके बीजा प्रकान ना गेस लाइटर माटे एनी हेड छे ए थोड़ी ना नी होई छे चे ती दाजी जवानों संभाव ना रहा है छे आ माटे आपने ofite acetylene cutting माटे ओप्रा गेस लाइटर नो उप्योग करिये छे चे तमने आकृती माझ देखा डल छे तेनी साथे नी नीची नी आकृती माझ जे देखा डल छे ते लिंडर की सिलिंडर ना अलग अलग connection तेना valve टाइट करवां माटे सिलिंडर की नो खास करी ने सिलिंडर साथे जोड़ों मा आवेशे जेथी तेनी जरूर पड़िये तेनों उप्योग करी शकाए मित्रों 14 पछी नी आकरूती मा जे उप्योगी नथी परंतु सलामनती माटे घणुज उप्योगी शे मित्रों गेस सिलिंडर नो जे रवा आपड़ उप्योग करी शे त्यारे गेस सिलिंडर ने हमेशा वर्टिकल स्थिती मा राखवानी अगत्य नी जरूर परती होईशे जो आउँ न थाए औने गेस सिलिंडर जो आडव पड़ेल होई तो यहनी गबडवानी शक्याता रहे शे अन्य आवा गबड़ ता सिलिंडर गणिवार अकस्मात सर्जी शक्या है आ माटे ज आपड़े गेस सिलिंडर ने एक फिक्स वर्टिकल स्थिती मा राखवानी चेनी माटे आपड़े एनी ट्रोली ना उप्योग करीए शे आकरोधे मा दर्सावेल एक ट्रोली छे चेनी बन्ने बाजुए एक एक सिलिंडर एटले का ओक्सिजन सिलिंडर औने चेनी बन्ने एक इसिटिलिंग कटिंग उपक्रण विशे बाद हवे ओक्सियसियसियलिंग कटिंग पद्धती विश्य शिखीए एपड़ेला आपड़े ओक्सियसियतिलिंग कटिंग माटे पर्चि माइंटे सिखीलिये मित्रो टोर्च ना अभ्यास वगर, कटिंग टोर्च ना अभ्यास वगर तमें गेस कटिंग कार्यक्षम रिते नहीं करी शको एटला माटेज कटिंग टोर्च नो अभ्यास एक खुब अगतियनों छे कटिंग टोर्च ओक्सी एसिटिलिंग वेल्डिंग टोर्च करता अलग रचनावाली होई छे आ टोर्च माँ केंद्रमा आवेला होल माथी शुद्ध ओक्सीजन उच्चा दबान थी लाल चोड करेली धातु उपर हाई प्रेशर थी ओक्सीजन नो प्रवा छोड़े छे मित्रो आ हाई प्रेशर दी छोड़ा तो प्रवा ए खरे खर ओक्सीजन ने कंट्रोल करवा माटे जे वधारानू लिवर लगाव मावे छे तेने आपारी छे ओक्सीजन औने एसिटिलिंग गेस ना कंट्रोल माटे ओक्सीजन औने एसिटिलिंग कंट्रोल वाल अलग लगा प माटं जी उपपरनो व्ड़ी गेल भाग छे ते टोर्च हेड छे मित्रो आघ्वाईने और टोर्च Ňड नो उपयोग नोजलने कनेक करवा माट था जैं डितने आगल आपड़े अलग-ledge नोजल जोई गया ए अलग-लग नोजलने आहेड सा थे कनेक करवा माँँआशे अलग-अलग जहडाईनी अने अलग-अलग कटिंग प्रक्रिया करवा माटे अलग-अलग प्रकारणी नोजल आपेली होई छे मित्रो आ नोजल ने आ हेड माँ फिट करवा माँ आवे छे त्यार पछीनों अगत्यनों भाग एटले के कटिंग ओक्सिजन कॉंडियूट ये जो भाग, एटले के नीचे नहीं भाग मां जे तमने कॉंडियूट देखाए छे हैं, जे हैड नी साथे जुडेल छें, येने क्या वाईचे मिक्स गेस कॉंडियूट, मितले कें गेस छें, ए एसीतिलीन औने ओक्सिजन ए बनने गेस ना मिश्रण ना सप्लाई माटे वा आपरवामा आवे छें। त्यार पछी नो अगतियनो भाग एटले के कटिंग टोर्च नी उपपर आवेलो 300 देखातो लिवर। एटले एक कटिंग ओक्सिजन लिवर छें। खरेकर आ जहगी आये थी मित्रों cutting torch ने operate करवामा आवे भेशे, औने cutting torch ने पकड़वामा आवे भेशे, ते cutting torch नी जिवत ने दोरवामेंटे घणों उप्योगी छे, तियार पछी cutting torch ना ACY नउफ भागो चोईये, तो तेमा आवेशे oxygen needle wall, तमें आख्रुती माँ जोह छोहे shave पाचल नी बाजुए होस पाइप ना कनिक्षन नी बाजु माज ओक्सिजन नीडल वाल आपे लोगी छे जे ओक्सिजन गेस ना सप्लाई माटे उप्योगी छे तेनी साथे जे बीजो वाल आपे लो छे एचे एसीटिलीन नीडल वाल जेवी रिते ओक्सिजन नीडल वाल छे ओक्सिजन ना सप्लाई माटे उप्योगी छे एवीज रिते एसीटिलीन नीडल वाल एसीटिलीन ना सप्लाई ने कंट्रोल करे छे एनी साथे आपेली लाल कलर नी ट्यूग ए एनू होस कनेक्शन छे ओक्सिजन नीडल वाल नी बाजू मा आपेलू जे लाल कलर नी ट्यूप छे ए ओक्सिजन होस कनेक्शन छे अने एनी साथे जे विजू आपेलू छे ए एसिटेलीन वाल नी बाजू मा आपेलू छे जे एसिटेलीन होस कनेक्शन छे आगल जे आपने होस पाइप जोई गया त जह कटिंग टोर्च नी ब्लो पाइप छे एनी साथे जोड़ाई छे जेने टोर्च हेड केवाई छे तो आतो थेया भागो हवे मित्रों आपने एक वीडियो द्वारा गेस कटिंग नी खर्यखर पद्धती केवी होई छे अनि केवी रिटना गेसकटिंग करी शक्किये ते ज थोडिक प्रमाण मा एसिटिलेन वाल खोलिये छिया श्पार्क लाइटर नी मदत थी आपने जोट शलगावी छिया जोट मा देखातो कालो धुमाडो जुहां सुधी बन्न थाए त्यां सुधी आपने एसिटिलेन वाल ने खोलिये छिया हवे आपने हाय प्रचर ऑक्सीजन वालनों उप्योग करी अने अक्सीजन ना प्रभाने सेट करवानों छे आ प्रभा येवी रीते सेट करवा माले जही जेथी न्यूट्रल फ्लेम बनावी शकाए अगाव आपणे गेस वेल्डिंग मा फ्लेम ना प्रकारपंट शिकी गया छी है इनी मदेथी आपणे जानी शक्किये कि आ देखाती जे फ्लेम छे एक खरेकर न्यूटरल छे आ कौन बराबर जन्रेट थाई जाए त्यार पशी आपणे लीवर दबावी अने यहां थातो फेरफार जोई शक्किये शिया हवे आपणे कटिंग करिया अहिए आपणे पेली वार एक आखो रन छे पूरो करी प्रीहिटिंग करीशु त्यार पशी आपणे धिमे धिमे नकी करेली जगिया उपर जयोतने दोरवीशु धातू गरम थही जाए त्यार पछी एनी उपर ओक्सिजन लिवर नो मारो करी अन्य जियोद दोरवाई से जोव मित्रो आक कटिंग धायू खरेकरे यानी धार उपर कई रीते देखाई से ए आपने जोईए धार उपर ज्यारे कटिंग टोर्शनू मारो चलावमा आवे त्यारे ते लाल ग्гу मावस्थामा आवे ए साथे ज ओक्सिजन लिवर नो उपियोग करवा हमावे से ओक्सिजन लिवर नों उपियोग करताच धातू छे ए दूर थाई छे नीचे थी तन खाओ ज़रता देखाई छे कटिंग दर्शावे छे आ कट ने योग्य रिते करवा माटे आपने एने टीप ने सिधी रेखामा दोरवी जरूरी छे मित्रो आपद्धती छे ए घणी स्लो के घणी फास्ट न थाई ए माटे आपने एनू योग्य प्रमाण मां कटिंग जोच छे एने दोरवी जरूरी छे आहियां आपने एको रुदार न देखाडवा मावे छे जे तनखावान नू जुम्खो तमें जोई शको छो नीचे नी बाजू पर आबर एक कटिंग थाती धातू देर्श्रावे छे एनी साथे जे थोड़ी गणी मेटल छे साइड मां रही जाई छे जेने आपने सलेग कहिया छे आ सलेग छे ए पच्छी थी जारे दूर करव मां आउतू होई छे कटिंग टोर्च ने घणी धीमी गती मां आई या दो रहवा थी सलेग छे ए धातू पर रही जेतो होई छे जेने बाद मां फिनिशिंग प्रक्रिया थी दूर करवी चरूरी छे वीडियो मा आप जोई शको जो आ घणी सलो प्रक्रिया थी आना थी पान धीमी प्रक्रिया चो था है तो के उ रिजल्ट आवे ए पन एक जोई ए एक और उधार नहीं या लिए मार्किंग करेली जगिया उपर आपड़े कटिंग टोर्च ने दूर वी है आ लाल गूल मवस स्थामा आवे छे हवे ओक्सिजननों मारो करवामा आवे छे ओक्सिजन लिवर दबावी अने ओक्सिजननों मारो शरू करता तन खावननु जूमखो ए नीचे नी बाजू देखाये छे तीमे दिमे मारकिंग करेली जगिया उपर चूतने दोर वता जगिया गणिज दिमी प्रक्रिया करवा थी वच्चे ओक्सिजन लिवर ने फरीथी दबावी ज़रू पड़े छे आ प्री हीटिंग माटे जे तमे गरम करो शो अथो पियर्सिंग पेला जे गरम करवामा आवे छे एनी एक इमेच छे कटिंग टोर्च वड़े लालगु मोस थामा धातूने लावामा आवे छे है मित्रो आपड़े पियर्सिंग होल कई रिते कटिंग टोर्च वड़े थाए ते एक जोई लिए एक होल नू आपड़े मेटल उपर पियर्सिंग करी छे सव प्रथम धातूने गरम करवामा आवे छे धातू लालगु मोस थामा आवे त्यार बाद अपड़े छे रिते ओक्सिजन लिवर ने दबाविये छे अन्य ओक्सिजन नो मारो शरू करिये छे अ त्यार पशी गोलाकार मा धातूनी टीप छे एने धातू उपर टीप छे एने दूर वाई छे आतामे जोई शको जो गोलाकार भाग छे दूर थे यो छे तो आपने गेस कटिंग नी पद्धती ने वीडियो द्वारा समझी हवे गेस कटिंग मा खनूज सिखवा जोग काम एटले के गेस कटिंग मा वपराती साव चे तियो तो सव प्रतम तनखाओ जे आपन जोई गया ए तनखाओ आपना शरीर ने क्याई लागे नहीं कि आपन सलामती पोशाको पहरवा जोई है सलामती पोशाको जेवा के एपरोन, गलव्स, शूज ए ओगेर नो उप्योग ए गेस कटिंग मा खास ज़रूरी चे त्यार पछी बीजी साव चे ती एटले के जोलनशील पदार्थो जेवा के पेट्रोल, डीजल, कोईल, ओईल छे एनने सलेग, जे आपड़े नीचे नी तरफ जोई है छे के जे तनखाओ पड़े से, अथवा नीचे आपड़े जे पेला वीडियो मा जोई गया के निया धातू पड़ेली होई से, तो आ धातू ने पसार थवा माटे योग्या जगिया मली रहे, ते माटे कट नी नीचे नी आजुमा उड़ता होई, तेनु खास द्यान राखो जरूरी छे, तमारा शरीर नी परिस्थिती एवी रिते राखो के कट थती होई ए धातू तमारा शरीर ना कोई अंगु पर न पड़े, त्यार पछी नी सावचेती शे एछे के तमारी जातने औने बीजाने पन उड़त आतन खाओ थी, दूर राखो, मित्रों, आगर नी सावचेती जोई ए, तो आपड़े जे भाद ने, अथवा जे थातू ने कापिये छे, तेने बराबर टेकवी, अने येना बेलेंस करी ने कापू जोई ए, एटले जे कपातो भाग छे, एक कोईना पग उपर, के एक गरम थेलो भाग होसपाइबू पर पड़े, तो नुक्सान न थाए, त्यार पचीनी सावचेती जेम आपड़े जोई गया के आ फ्लेम क्रियेट थाई जे, जोलन शिल्पदार्थो होए, तो अकस्मात थवानी संभाव न रहे छे, तो आवी स्थिती माँ आपणी पासे अगनी शामक तैयार, अने हाथ होगा होए, एवी रिते रहवा जरूरी छे, अने छेली पन खुब जग्यत्यानी एवी सावचेती, एडले के जोलन शिल्पदार्थो नुक्णी वार आपणे गेस वेल्डिंग करता होई जी, तो आवा जोलन शिल्पदार्थो राखता वासरण न लेता, तेने प्रथम स्वच करवा जोई ए, एमा थी जोलन शिल्पदार्थो मुक्त करवा जोई जेती कोई अकस्मात न थाए, मित्रो आ अपने गेस कटिंग विशे महाईती मेलवी गया, आजना सेशन मा आपने गेस कटिंग विशे कारिय सिद्धान्त, गेस कटिंग ना उपकरणों तेनी पद्धती अने सावचेती विशे सिखी गया, आशा राखुछू छू कि आ महीती आपने उपयोगी थाई होई, वदू आपने आवता आंके एक बीजा टोपिक साथे मलशू, त्या सुदी मने रजा आपशो, नमस्कार.